हेलो फ्रेंड नमस्कार स्वागत है आप लोगों को मेरे चाइनल पर तो आज मैं बताने जा रही हैं यह जो पौधा है यह जिनिया का पौधा इसको पिंचिंग कैसे करेंगे इससे ज्यादा से ज्यादा फूल कैसे लेंगे इसमें कली आ गया है इसमें भी देखिए इस ब्रांट हो भी गया है तो इस स्टेज पर इसको पिंचिंग मेरे को करना है मैं आप लोग को दिखाते हैं देखिए यह है तो इस देखिए इसमें ब्रांच भी निकल रहा देखिए मैं अच्छे से दिखा रहे हैं आप लोग को देखिए ब्रांच भी निकल रहा है सब प्रांच निकल रहा है एक हाथ से मैं बबाहिल फखड़ी हूं बता रहे हैं तो यह जो है देखिए यह पौधा है और यहां से हमको इसको कट करना है इस तरीका से फिर इधर भी मैं इसमें कट करूंगे इसको अभी नहीं कर रही हूं थोड़ा से और यह बड़ा हो जाए पेड़ पौधा तो मैं करूंगे यह दोनों पौधा बड़ा है इसको मैं नहीं कर रहे हैं इसको कुछ दिन बाद करूंगे यह है छोटा वला फूल गिंदे का तो इसको भी मैं कट करूँगी देखिए इसको भी कट कर ली यह तीनों को मैं कट करूँगी और इस पौधे को मैं अभी इसमें खाद दूँगी उसके बाद बड़ा गमला में इसको रिपोर्ट भी करना है मेरे को यह मेरी गोल्ड को और यह जिनिया को दोनों को मैं पिंचिंग कर दी हूँ देख लेजिए आप लो और देखिए यह सब इससे भी आप एक पौधा नया तयार कर सकते हैं इसको आप लोग खाद मिट्टी देके इसको लगा दीजिए यह लग जाएगा और यह भी लग देखिए यह हरिसिंगार का पौधा देखिए इसको मैं एक महिना पहले पिंचिंग करी थी और देखिए यहां से मैं इसको करी थी यहां से करी थी अब इतने सारा इसमें ब्रांच आ गया है तो इतने सारे फूल खिलेंगे और देखिए यहां से काटने के बाद इसका डाल मैं यहां लगा दी थी इसमें भी एक और ये पेड़ होगी या नया मेरे पास तो इस तरह आप लोग भी करें मैरी गोल्ड है इसको भी मैं करी थी तो देखे एक पेड़ से कितना सारा हुआ है अब इसमें मैं यह मैरी गोल्ड को रिपोर्ट करूंगे तो दोस्तों आप लोग भी इसी तरह ज्यादा से ज्यादा फूल लीजिए और पसंद आए मेरा वीडियो तो आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करिए धन्यवाद